हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो आज मैं नवरात्रि स्पेशल सिंपल सरल सुविधाजनक से भंडारा स्टाइल खिचड़ी की रेसिपी शेयर कर रहे हूँ। आप वीडियो में देख सकते हैं कि इसका रंग रूप, टेक्सचर वगैरह सब कितना बढ़िया है। घर बैठे ही आपको भंडारा स्टाइल खिचड़ी का आनंद मिलेगा। तो यहाँ पे खिचड़ी बनाने के लिए जो भी बेसिक सामान चाहिए खिचड़ी के लिए तो यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ पे हरी हरी सब्ज़ियाँ, पम्पकिन, फूल गोभी, आलू, मटर, पत्ता गोभी, लौकी जो भी अवेलेबल था मैं इस समय इस्तेमाल कर रही हूँ। आपको जो भी मिलेगा खिचड़ी में देने के लिए आप वो इस्तेमाल कर लीजिएगा। यहाँ पे खड़े मसाले हैं, यहाँ पे मूंग दाल है, दो कटोरी लिया है और उसका आधा कटो उसका आधा क्वांटिटी में एक कटोरी मैंने चना दाल लिया है। आप खिचड़ी बनाने के लिए कोई भी चावल का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे कुटी हुई चावल से ही मैं ये खिचड़ी बनाऊँगी। आप कतरनी चावल, गोविंद भोग, बासमती राइस से बना सकते हो, आपके टेस्ट पे निर्भर करता है। लेकिन कुटी हुई चावल से इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। पतीला मैंने चढ़ा दिया है और उसमें आठ से नौ चम्मच मैंने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। खिचड़ी का टेस्ट फ्लेवर इनहेल्स होगा, इसीलिए मैंने दो चम्मच गाय का घी डाल दिया है। आप ज़रूर डालिएगा, खिचड़ी का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है घी में। और यहाँ पे हींग भी ज़रूर डालिएगा, हींग को स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे तीन इंच करीब बारीक कटा हुआ अदरक था वो डाल दिया है, दो चम्मच साबुत जीरा और यहाँ पे हरी इलायची लौंग था चार पीस और साथ ही साथ बड़ी इलायची था, तेज़ पत्ता था, दालचीनी, खड़े मसाले और कड़ी पत्ता भी हमने डाल दिया है। इन सारे को हम भून लेते हैं। इन सारे मसालों को हमने अच्छे से भून लिया और जो भी सब्जी वगैरह हरी हरी सब्जियाँ थी उनको मैंने इनमें दे दिया है। मसाले और सब्जियों को हम भूनेंगे जब तक इनसे सौंधी खुशबू ना आने लगे, कच्चापन ना मर जाए। ढक्कन लगा के इन्हें पाँच मिनट के लिए मैंने भून लिया था। लो टू मीडियम पे ही इनको जलाना बिल्कुल नहीं है दोस्तों। और इसका रंग रूप आप सब्जी का देख सकते हो कितना बढ़िया आ रहा है, भिंदी भिंदी खुशबू आने लगी है। अब इस स्टेज पे हमने पत्ता गोभी और मटर जो होता है मैंने मिला दिया है। मटर इस समय नहीं मिलता है तो फ्रोज़न मटर का ही मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इनको भी मिलाने के बाद दोस्तों यहाँ पे टमाटर डाल देंगे, आप देख सकते हो। और सारी चीज़ों को बढ़िया से फिर हम यहाँ पे ढक्कन लगा के छोड़ देंगे लो टू मीडियम पे। और यहाँ पे दो कटोरी मैंने मूंग का दाल लिया था, एक कटोरी चना का दाल लिया था। और यहाँ पे कुटी हुई चावल की क्वांटिटी लगभग तीन कटोरी है। तो इन सारे चीज़ों को एक साथ मिला लिया है, अलग भी धो सकते हो, लेकिन मैंने एक साथ मिला के इनको पाँच छः पानी से क्लीन वॉश कर लिया है। अब यहाँ पे सब्जी हमारा चेक कर लेते हैं। सब्जी देखिए बिल्कुल भी जला नहीं, बीच बीच में लारना भी है दोस्तों, अनअदरवाइज़ हमारी मेहनत बेकार हो जाएगी और टेस्ट भी ख़राब आ जाएगा। यहाँ पे बहुत बारीक कटा हुआ आप देख सकते हो सूखा हुआ नारियल है, वो मैं ऐड कर रही हूँ। आप टेस्ट अकॉर्डिंग चाहो तो कच्चे नारियल को भी दे सकते हो, ड्राई फ्रूट काजू किशमिश भी डाल सकते हो, बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ पे डेढ़ चम्मच करीब मैं टर्मरिक पाउडर डाल रही हूँ भर के और टेस्ट अकॉर्डिंग सीधा नमक डाल दिया है। चार चम्मच धनी पाउडर डाल दिया है, तीन चम्मच रेड चिली पाउडर डाल दिया है। तो मिर्च मसाले हैं जो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा और हरी सब्ज़ियाँ भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। और यहाँ पे जो भी धुला हुआ दाल चावल था वो डाल दिया है। दाल चावल को दाल मसा मसाले और सब्ज़ी वगैरह जो है उनके साथ भूनना बहुत ज़रूरी है। तो दाल चावल को आप मसालों सब्ज़ी के साथ अच्छे से भून लीजिएगा, टेस्ट निखर के आएगा। यही ट्रिक होता है भंडारे का कि दाल चावल को भी सब्ज़ी और मसालों के साथ भूना जाता है। ढक्कन लगा के मैंने दो मिनट के लिए दाल और चावल को भून लिया था। सौंधी सौंधी तो खुशबू आने लगी थी और इस स्टेज पे मैं यहाँ पे साढ़े तीन लीटर पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि खिचड़ी जो है हमारी काफ़ी क्वांटिटी में मैं बना रही हूँ दोस्तों। आप ढक्कन लगा के इसको हम छोड़ देंगे लो टू मीडियम पे पकने के लिए। पाँच मिनट हो गया है, देख सकते हैं मसाला, ऑयल वगैरह सब रिलीज़ हो गया है, लेकिन अभी पका नहीं क्योंकि पानी और जो दाल चावल है वो अलग अलग लग रहा है। तो ढक्कन लगा के अगेन मैं इसको पका ली थी दो दो से तीन मिनट और ये हमारा बढ़िया से पक गया है, सब कुछ मिल माल गया है। रंग रूप टेक्सचर आप देख सकते हो। इस स्टेज पे दो चम्मच गरम मसाला ज़रूर ऐड कीजिएगा, टेस्ट फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। अब ये हमारी खिचड़ी पूरी तरह से बनके रेडी हो गई है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे दोस्तों। इस स्टेज पे टेस्ट इन्हेल्स करेगा। यहाँ पे आप हरी हरी कोरिएंडर लीफ दे दीजिएगा, तड़का, सूखी हुई मिर्ची, कड़ी पत्ता, हींग, मस्टर्ड सीड और घी से मैंने मार दिया है। तो ये आपकी भंडारा स्टाइल स्टेप बाय स्टेप खिचड़ी बनके रेडी हो गई है। इस ट्रिक से आप बनाइएगा, रेगुलर दिन में भी खाइएगा। जय माँ दुर्गा।